नमस्कार दोस्तों स्वाधत करता है आप लोगों का फिर से एक नए वीडियो में दोस्तों यहां पर देख सकते हो जो चोंकट में लगाए यह गेट क पल्ला है ना तो दोस्तों आपने बहुत सारी वीडियों देखे होंगे कि ट्रीमर मशीन से ना, इसमें कब्ज़ गलाया जाता है, तो दोस्तों मैं भी बहुत पहले से ही इसमें कब्ज़ गलार हूं, कम से कम 17 साल पहले मैं router machine से कब्ज़ गलाया कर दे ठाए है, तो simple सा जगला मैं आपको आज इस वीडियो में वज दूर हो जाए तो वीडियो को पूरा देख नहीं हा ठीक है क्योंकि जब आरदस जान कर देने वाला हूँ इस वीडियो में और इसका हम जुगार बनाने वाले है कप जाग लाने के लिए तो वीडियो चालू करने से पहले आप समारे चैनल पे नए हों तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए जो इस टेइप से आपको आपके पास बीट आता है तो आपको खरिजना पड़ता है ठीक है इस टेप के बीट जो है के लिए तो इसको आपको लगाना कि देख सकते हो और अच्छे से पनों से इन detection कर लेना है ठीक है लिए अट्वर से कं गूम देख से दुनों से रहता है ना तुम एकी से काम चलाता हूं उसके बाद आपको क्या करना है यह आपको कबज़े लेना है ठीक है दोस्तों कबज़े लेने के बाद सबसे पहले आपको कबज़े को यहां पर रखना है ठीक है उसके बाद इसको अब डाउन करके आपको स्टेट करना है सब्सक्राइब करेंगे एक पल्रे में खशका लगाने हैं मसीन है तो है तो यह एक पट्टी जो है उसको सिम्पल से छोड़ देंगे ईस टेप से तो आप इस को एधेस्ट किजिए यह बराबर रखना है ना कपजा को इस टेप से और इस टेप से एक्जिस्ट करके देखेए एक पट्टि यहां पर बचा दिये इसको उपर का एगदम किनारे से बचाना है न दोग्त आपको या इधर से ऐसा करके नहीं बचाना है यहां पर आपना राउन जो बेरिंग लगा हुआ है वहां से आपको इसको आइस ट्रस से कर करने के बाद तो यहां पर देख सकते हैं दोस्तों अच्छा से यह मेरा फिक्स है ना एक पट्टि मैंने बिल्कुल छोड़ दिया हुआ यहां पर इसका काम होगे दो ठीक है अब मैं प्लाई के तरफ चलता हूं और इसका फर्ण बनाकर आपको दिखाता हूं तो दोस्तों यहां पर मैंने एक बाराई नंक प्लाई ले लिए ठीक है मेरे पास सीख से में कर नहीं है आप चाहूं तो भी काम चल जाएगा ठीक है इसको मैं आप चाहँ नहीं नहीं काटनूंगा इतने ही रखोंगा ठीक है दोस्तों तो सब्सक्राइल परमिंगे यहां पर हम एक तीन तो पर बाद यहाँ तरीका रहता है ना तो यह जो देखिए जो इसमें साफटोंगा और लगता है कुछ-कुछ है ना उसके लिए ट्रेट करने करें तो हम सिंपल मसीन इधरी को ऐसा पकड़ते हैं जितने भी ट्रीमर मसीन होते जनरली इधरी रहता है ना कोई दूसरा रहता होगा तो मुझे नहीं मालूम है अब क्या करें दूस्तो शबते पहले हम यह अगल बगल वाले साइट को नापने तो यह ना पीछे है तो सिधा सिंपल को बेट को सिधा इस डिप से घुमाना है एक पांस बशीट में इसको भी ले लूँगा ठीके दूस्तों और सेम आपको इधर हम आपना है ना छाहिसा कि देखे इधर भी मैं एक इंच पांसूत है ना स конфच प में जैंक हुई प debates का यहां से हम पाँिंच ने घ्म का एक फीद ऑच भेसी होगा धिंच गन्य दो सोटन तो धिरया आऽ fak jos उसके बाद आको कपज humano एक बड़ नाप लेना है कित्ना लंबाई हैं 102 अधिकम हैं तो फितम यहां पर पांच में अद्धत कम कर लिए ना तो sırफ तेंगे यहां आपको चोड़ तक चोहां से हैं तोने यहांत में पर आध्धत कम मैं क मार्किंग और कर लेता हूं यह इस टेप से हैं इस मार्किंग को घुमा दोना है हाप यह यहां तक ठीक है दोस्तों तो यह मेरा यह कब्जे का और प्लस यह जो अगल बगल जो यह जगा लेगा उसके लिए मैंने जगा शोड़ दिया अगल बगल एक कब्जे का बीचुबी आपका छोड़ गया ठीक है आप खरेंगे दर बेट को आपको ऊपर तरफ गुमाना यह पीछे अपना देख यह वाल अपना पीछे तो इस तरफ से आपको एक बार और आपने एक कि तो मैं एक इंच का तूट तो तो यह हो गया पना और एक इंच के बाद आपिशिए च्पांस्वू के बाद आप हैं यहां तक मेरा दो इन 2 600 फिक्स आ रहा है का वह सकते हो उसके यहां प्रिख अग Boulder डेन अब लुख सकते हो इन दो इन 2 600 फिक्स है न तो पन क्या करेंगे किसा रहा है अ है है कुझे मातों मैंने स्कॉtar मीन आपकी कर दिया आपको प्लाइच सुटाइग most इसको घुमा देना है ना मुदर फिधर मिला देना इसमें तो यह दोस्तो मैंने इसको मिला दिया ठीक है अब हमको क्या करना होगा इस बिच को हमको काटके निकालना हो गया यह वाले पोर्शन को पुरा और काटने से पहले हमको जैसी कि हमने इधर तीन इंच छोड़े थे तो इधर तीन इंच एक और मार्किंग कर लेंगे आप चाओ तो इधर इधर को दो इंच छोड़ सकते हुए ना मेरे पास प्लाई लंबा है थोड़ा है तो मैं ज्यादा ले ले रहा हूं इस टाइप से है अगर तो तो दोस्तों हमने यहां पर कटिन कर लिया जो अपना ट्रीमर का फर्मा है उसको ठीक है दूस्तों अब चलिए इसको अंदर-अंदर आपको बता दूए हुआ है तो यह अंदर-अंदर-अंदर 8 इंच दो सुत है तो 8 इंच-200 कैसे है जो में एक बार सम जाता हूं हम फार्च में आधा सूत कम जो अपने कब्जे का है ठीक है और बाकि जो ट्रीमर का प्लेट का है एक इंच फाह देकिंश की जाया से यह 3 ंदो सुत हो जाता है अब इधर से देखते हैं तो इधर दो इंच 6 तक तो धीन्ज 5 से अब आ इसके पर आपको क्या दो आपको सवन जेक बाख कर दोत्र जोड ना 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 है और यहां पी किनारे किनारे पको इसको थोक देना है अब तो ने ठोकनाय अभी पल्ले में पुर डो कि Portuguese हुआ एह झाल्य दोस्तो अब क्या करते है चली इसको चै करते है कि पете दोस्तों तो । यह च्छाल आए इसमें हमको कप्जा गलाने से पहले और कुछ बात ध्यान रखेंगे हैं ठीक हैं तो मैंने तीनों मैंने करने दाब मार्किंग कर लिया है ठीक है दोस्तों उसके बाद सबसे बड़ी बास यह होती है आपको कब्जा कि दर से गलाना होगा तो चलिए इसमें फ्रेम करते हैं फिर आपको कब्जा गला के दिखाते हैं कि दुखता पबलबे क्या करना होगा आपको यहाँ से जहीं इक कब्जा केमरेख्व कर डिख मार्किंग है तो आपको यहां पे कोई एक इंच को श्रेट करकी मार्किंग ने अपको एक इंच पांत सुद जगह आ पर आपको शोड़ेन Sehr ना मैं एक इंच 500 यहाँ पर इस्टा से मार्किंग कर लेता हूं देख सकते हो है ना तो यह हो गए अपना मार्किंग आप सिंपल सापको फ्रेंश कि उठाना है और सबसे पहले आपको इस मार्किंग में यह वाले जो एक भाग एक खच का है यहां से मैंने यहां तक यहां तक 500 मार्किंग किया हुआ है नί कि शिबने सांवने से आपको बराबर करना है इसमें भी ठीक है दोस्तों देखिए पुरा मठ ठोग देना निकल भी जाए निकल देशा में क्योंकि एक ही कभजे नहीं तीन कभजे दे रहा हूं है अब चलिए मशीर को इसमें चैक करते हैं तो सबसे लिए कि तो यहां पर देख्खत सके ॸक्तों मिएन परफ्यक्त तरिके से दिलकुल हुआ कि हिशाप से यहां पर मेरा मशीन चल रहा है और यहां जाके टिग गया अब सिंपल साबको इसी को देज़े अराम अराम से करके पुरा इसको खचका लगाना चलिए अब लगाते हैं तो देज़े सकते हमने यहां पर खचका लगा लिए ठीक है आप क्या करेंगे हलका कहीं भी आपको थोड़ा भूस माल लगाता है तो आप अपको चौर्शी से माध्यम से बराबर कर सकते हैं यह बराबर करने के बाद दोस्तों आपको यह जो कारूनर है आपको इस चौर्शी मैंने यहां से कोने कोने को साप कर देठी के अपचली इसमें कब्जे डालके देखते हैं तो देखिए दोस्तों यह मेरा कब्जे जो है परफेक्ट आ रहा है और इधर बगल से आध्या सूद गेप शूट रहे बढ़ जाता है ना ताकि कब्जे जो है खुल सकते है राम से यह देखिए और यहां जो मेरा पट्टी है यहां इधर कोने से देख सकते हैं बिल्कुल फिक्स है इस पल्ले के बराबर है ना इस कवर्णर के पीछे साइड से तो देखिए दोस्तों कितना बहतरीन तरीका से कब्जा गल चुका है इसको हम डबब करके देखते हैं तो यह दिखाते हैं तो दोस्तों फाइनली मैंने इतिनों कब्जी इसमें गला दिये और इसमें इसको भी जाम कर दिये ठीक है देखिए तरह और यह तरीके से अपना अच्छे तरीके से बहुत जल्दी अपने यह काम हो गया है तो इस जीवार के मतलब यह है दोस्तों जिसे आप इसको हाथ से खचका लगाए तो हाथ से कम एक से डिल घंट रजाता है तीन कुछा को कचे में फिल सींग धिक है और मसीन क्या आप पंदर में काम कर देता है ठीक है तो यह वीडियो कैसा लगा है दोस्तों उम्मित हैं मुझे कि यह वीडियो आपको समझ में आगया होगा और जुगार भी आपको समझ में आगया होगा अगया तो आपने बहुत सारी वीडियो में देख लिए होंगे कई कई भाई हो के इस वीडियो से होता कि आपको कुछ दिखने को मिल जाए अगर यूडियो अच्छा लगे तो आगे शेयर करते हैं मिलते किसी और पूर्ण में किसी और अपकी सार्थ अब तक कर जय हैं वंद्य मात्रव